अब फ्रेंड्स देखो मेरी कल कॉविट दी रिपोर्ट पॉजिटिव आई सी आज मेरा दूजा दिन है क्योंकि जिससे सामना ले बिमारी फैल रही है लगवग किसी न किसी दिन सारे नुविदा सामना करना पढ़ेगा ए वीडियो में इस करके बना रहे हैं कि जदो बंदे की करा ए थे दल ही में वैसे तहुं सारे नों पता ही है लेकिन फिर भी जदों भी कोई तो नों इस तरी के दे कोई हलका बुखार हुं दी है या गला कराब हुं दैया बॉड़ी दर्द हों दै कोई डरन वाली गाल नहीं कोई सब तो पहला अपना कॉविट दा टेस्ट करा है उस तो बाद तुसी अपना प्लाइन करो कि किस तरीके नाल तुसी अपना होम घर्दे पे चाहिसोलेट होना है कि हॉस्पिटल जाना है डिपेंडिंग अपन यूर एज एंड सिम्टम्स डॉक्टर्स ने मैंनों घर देविच रेंडी सला देती है होम आइसोलेशन देविच कुछ चीजा दा आपनों ध्यान रखना चाहिए जो की लगबग पहला ही दसिया जा चुकी है लेकिन फिर भी मैं एक बारी दसना सारी हूं जानते हैं पल्स ऑक्सीमेटर जो गवर्मेंट भलों में फिर फत्यक्रिट देती गई जिदे विचे सारी है चीजा एवलेबल है एक ऑक्सीमेटर दी डीडिंग मेरी लगवग 96 दी आ रहे है एक टेंप्रेचर मेजर करन ली थर्मामीटर एक कल मेरा 101 आ रहा सी फ दिन दे विच तिन बारी लेंदे रहो एंड उदा एक कावज दे ऊपर चार्ट बना दो तांकि जदो भी कोई तो नूँ किसी मेडिकल इमर्जेंसी दी या अपनी डॉक्टर साहब ना कोई चीज अपनी शेयर करनी प्रभे तो उसी उस चार्ट नूँ शेयर कर सको और उन इसमारी में रोज ने आपनी डॉक्टर साहब ना दो थीमेंसी या या रोज दी दो थिन टैबुलेट अपर चूश सकते हैं दो तेन चारह तक भी चूश सकते हैं उसकड़ दे विटामिन दी दो झां प्रेश्य विटामिन दी शेयर कर माहिए लोड़ने उसमार्ण कार्या एक निए जिन्क की गोली है एक या दो गोली ले सकते हैं चाहिए निक वाली मत इंद हम यह पाधी करोगें मेरे लिए तो मैजिक गुली है एक डोलो 650 MB क्योंकि जदो बुखार स्री मैंनों 101 एक बाड़ी एक हो रहा सी ते बाड़ी मैंनों लग रहा सी शायद मैंनों कुछ बटी बिमारी हो गई है लेकिन गोली जदे उपार लही डोलो 650 MB परासेटम all simple एक डम ही बाड़ी नों इन्हे नहीं होया वह मैं नहीं लेकिन यह मैजिक गोली जिसनों आपका कह सकते हैं डोलो 650 इसी तरीके दी परासेटम all काफी सारी यह आं दिये उननों भी अपक उसी कटेग्री दे विच रख सकते हैं नेक्स्ट गोली है अपनी टॉपसीड 40 mg क्योंकि हुंदा की है कि बैठे बैठे आपा आइसोलेशन दे विच बाड़ी दे विच कही बड़ी गैस होगेरा टाइप की चीज़ बन जान दी है कि उसनों ए ठीक रख दिया है डाइशन होगे रानू टॉपसीड 40 mg एंड एक है चार रुपे दी एक पत्ता है सत्रा रुपे हमार पीलखियों दी है चार रुपे दे विच मिलदा है यह ओका सेट यह वाली ठीक नहींदी है बाकि काफी सारे ब्रैंड डॉक्टर्स महंगा महंगा भी तो प्रेस्क्राइब करेंगी काम सारा सेम ही कर दिया है जिदना अप अर रुपे में अलर्च ओफी आ रुपे दा ल really और कार आपा एक यह एलक्स कप सिर्प कोई भी लह सकते है रहू सिर्पिश कर दो शेक काना पर अधार रनल कर्णे करदा क्याला secular देओ क होरु फाहिं को इसना सब्सक्राइब सेलेौowaWh क्या कित तो अलावा भी डॉक्टर्स ने मैंनू दो गोलियां दो तरीके ली देती छी में तो लुदास ना एक सीए है एजिथ्रॉल 500 mg एक गोली रोई लेनी हों दिया है क्योंकि एंटिवाटिक दे काम कर दिये हैं एजिथ्रॉल 500 mg दिन दे विचे एक बारी लेनी हों दिये अधरवाइस जे तो नो कोई कोई सिम्टम में बुखार वगरा है फिरी इसनों प्रेस्क्राइब कर दे नॉर्मल कोवेट पेशेंट्स कई बारी इसनों नहीं भी लेंगे ताम ही चल जुगा क्योंकि एक कोई नाल कोई तो नों जी वैक्टरियल इंफेक्शन है उसनों कंट्रोल कर दिये सेखेंडे गली मैंने देती सी ग बस्कादर ऋने ऐडी एक गल दली आनुप इसे यह उनने मेडिशन से दिती गों और इता हो गया दवाईयां दी गल लेकिन जो सब तो इंपॉर्टेंट चीज है इस दे विच दवाईयां तो कोई खास नहीं है मैजिक ड्रग तो डोलो है जो तो अड़ा कोई बुखारा जाए उसनों कंट्रोल करती है बाकी विटामिन C और D है उसनों तुसी ले लो और कोई कफ खराब कफ बगरा है तो उसी सट्रेजन बगरा ले लो और टॉपसेड है तो पेट दे बिच भारी पा ना जानदा है और नों लगदा है कि मैंनों कोई बहुत बड़ी विमारी है पांजी चीज़ां इंप्वर्टन्ट है विटामीन सी, डी, टॉपसिट, सेटरीजन, डॉलो इंप्वर्टन्ट बाकी सारी चीज़ां लाईर है जो चीज इंप्वर्टन्ट हो और तुलसी पानी पर जरूर एक टाइम लेना है कोई लेंट, योगा य्यमद्त आपरायद अब्सक्रान तो유गा अग। में अपने कम्रे दे बिची लगा के पर्मनेंट रखी होई है एंड कोशिश करिए कि अद्दा गंटा अटलीस प्राणायाम अनलोम बिलो एंड कपालवाती जरूर अद्दा गंटा यह हो भी और अद्दा गंटा योगे योगा दिपापी इस्ट्रेचिंग्स वगेरा हो जाएं इस्टीम दा फाइडा होंदा है इस्टीमर किट्रे विच भी है इस्टीमर पांच-पांच मिनिट दो बारी अपा ले लिए मैं भी लेना कोई यह अंदर बाइचांस इंफेक्शन वैसे कोई मेरी मेरा नोन नाक वगेरा कोई रुक्या है कोई वाक वगेरा दी तुसी वाक कर सकते हो बेरेकुल फैसलिटी है एक मेरे घर्दे विची छोटा जा ग्राउंड है कोई नहीं जानदा मैं उते वाक कल कर ली सी थे कोशिश करांगा कि आज भी कर ली जावे एक चीज जो इंपॉर्टेंट है जो डॉक्टर्स ने मैंन कि अपा लुटा लेट जाए लोटा यानिकी पेड़ देवर लेट जाए वो सारी दवायन अलों भी बद काम कर दी है जो डॉक्टर्स केंदे है कि आनू तो वैसे ही पबलिक तरीफ का दी है जो सट्डे कोल भी भी विदी यह ही है कि यसी उन्ना नोँ उल्टा लिटा दें ते उन्हा दीज़ेडी oxygen दी requirement है वो automatically body generate करना लग जान दी है यानि की lungs नो जगा मिल जान दी है CBC कीता है PBF होंदा है कोई एक CBP and LFT and DDMR होंदा है वो RFT ए सारे test कीते हैं जिना दी रिपोर्ट हले आनी है वो जो भी रिपोर्ट्स आनी है उसे सामना लोग करने तुसी भी जदों भी कोई होंदा है तुसी अपने यह चीजां जो हो रहे हैं तुसी उसनों कावस्ते लिख दे रहो जदों भी कोई तर्व एवलेबिन होंदा है डॉक्टर्स उननों तुसी वाट्सेप कर सकते हो पुलिस वल्लों भी असी एक ग्रूप बना रहे हैं जोने भी पेशेंट्स होम आईसूरेशन दे वीच होणगे वो पु तरह जोना नो कोई इस तरीके दी प्रॉबलम ना वहें देखो कोरुणा दी महमारी तह एक प्रॉबलम वाली गल सारे लेही हैं लेकिन अपड़ क्रिटिसाइज नहीं करना किसी नों भी डॉक्टर्स नों भी एद्मिनिस्टेशन नों भी क्योंकि सारे ही अपना-पना काम होंदा है किसीनों भी घार दे बिच रखना ऑखा होंदा है पब्लिक दी भी कई वारी बस हो जान दी है ते रल मिलके अपर इस बिमारी दा सामना करना है एंड मैं अखीर देविच एही का मागा कि जदों भी कोई तो इस तरीके दी कॉविट दी पॉजिटिव दी क्योंकि वह उस तो डिस्टेंस बनाके रखो उसनों इस बिमारी अपनी लपेट दे विच ना ले ले वे खुश रहो एंड होसला रखो परमात्मा दे उपर विश्वास रखो अप ऐस जंग नों फतह करांगे एंड जो सरकार दा मिशन फतह प्रोग्राम में सीम साब्धा और जो मिशन फतह प्रोग्राम में उसनों सफल बनावांगे यही मैं आस करता है जाहिए